स्वागत है आपका Animeloft की एक और ब्रांड न्यू वीडियो में, और मैं इस बार फिर से माकोतो शिंकाई द्वारा लिखी और डायरेक्ट की एक और अमेजिंग एनिमे मूवी लेके आया हूँ। दोस्तों आज इस मूवी की हम बात करने वाले हैं। वो मूवी जब आप देखोगे ना तो स्टार्टिंग से एंड तक आप स्क्रीन से चिपक के रहोगे, ये देखने के लिए कि आगे क्या होगा। दोस्तों इस मूवी का नाम है Children Who Chase Lost Voices. दोस्तों जितना बड़ा नाम है उतनी ही ब्यूटीफुल और यूनिक है ये मूवी, और होगी क्यों ना, हमारे माकोतो शिंकाई ने जो लिखी है। दोस्तों 2011 में आई इस मूवी को आईएमडीबी ने दिए हैं 7.2 स्टार्स, my Animalist ने इसे दिए हैं 7.6 स्टार्स और रॉटन टोमेटोज पे इसका 69% का ऑडियंस स्कोर है। इस मूवी को जापानीज में hoshi o ou kodomo कहते हैं और इस मूवी को अभी तक की सबसे लंबी एनिमे मूवी माना जाता है। इस मूवी ने world wide more than 600,000 dollars की कमाई की है, जो कि होते हैं इंडियन करेंसी में मोर देन 451 लाख रुपीस। इस मूवी के बारे में अगर मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बताऊं तो हम एक ऐसी लड़की को देखेंगे जो अपने कुछ दिन के दोस्त के लिए धरती की गहराइयों में चली जाती है और एक ऐसे वर्ल्ड को देखेंगे जो दिखने में हमारे वर्ल्ड जैसा ही है लेकिन है बहुत ही अलग। इस मूवी में हम एक ऐसे आदमी को भी देखेंगे जो हमें सिखाएगा कि सच्चा प्यार कितना ज्यादा गहरा होता है और एक इंसान उसके लिए क्या कुछ नहीं कर सकता। तो ये तो हो गई इस एनिमे की Spoiler-Free Introduction. अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस पावर ऑफ लव वाली एक्सप्लेनेशन का शुभारंभ करते हैं। हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। This is me Anurag and you are watching Animeloft. Movie के फर्स्ट सीन में हम देखते हैं कि एक लड़की पहाड़ में अपने किसी सीक्रेट हाइड आउट में जा रही होती है। इस लड़की का नाम आसुना वातासे होता है और इसका हाइड आउट एक बड़े से पत्थर के बीच एक केव टाइप रूम था, जहाँ पे इसके बहुत सारे सामान पड़े हुए थे। आसुना वहाँ से एक बॉक्स उठा के उस बड़े से पत्थर के ऊपर आके बैठती है और अपने उस बॉक्स को ओपन करती है। हम देखते हैं कि उस बॉक्स के अंदर रेडियो रिसीवर जैसी कोई डिवाइस थी। इसके बाद आसुना अपनी पॉकेट से एक बड़ा सा ब्लू कलर का क्रिस्टल निकाल के उस रिसीवर में रखती है और उस रिसीवर का एक ईयरफोन अपने कानों में लगा के रेडियो सिग्नल्स रिसीव करने लगती है। रेडियो सिग्नल्स रिसीव करने के लिए डिवाइस की फ्रीक्वेंसी चेंज करने लगती है और साथ में लंच करते हुए उसमें कुछ सुनने की कोशिश करने लगती है। तभी वहां पे फॉक्स जैसी दिखने वाली एक कैट आती है। आसुना उस बिल्ली को मीमी कह के बुलाती है। तभी उसे डिवाइस में कुछ अजीब से सिग्नल्स रिसीव होते हैं और आसुना को एक मिस्टीरियस मेलोडी सुनाई देने लगती है। इसके बाद आसुना अपने घर चली जाती है और पीछे से चुपके से मीमी भी उसके घर के अंदर चली जाती है। हम देखते हैं कि घर में और कोई नहीं होता। एक्चुअली दोस्तों आसुना की मॉम कहीं जॉब करती है तो वो अक्सर देर से घर आती है। ये लड़की प्रेयर करते हुए कहती है कि डैडी मैं घर आ गई। दोस्तों इसका मतलब अब इसके डैड इस दुनिया में नहीं है। इसके बाद ये घर के बाकी काम करती है और अपने लिए खाना भी बनाती है और मीमी को देख के मीमी को भी खाने के लिए देती है। खाना खाते वक्त ये लड़की मीमी से कहती है कि वो बहुत अजीब मेलोडी थी, पता नहीं वो दोबारा उसे सुन भी पाएगी कि नहीं। दोस्तों यहाँ पे उसी धुन की बात हो रही है जो इस लड़की ने रेडियो पे सुनी थी। सीन शिफ्ट होता है और हम अगले दिन देखते हैं कि आसुना अपने क्लास में होती है, जहां टीचर सभी स्टूडेंट्स को अवेयर कर रही होती है कि कुछ स्टूडेंट ने ओबुची एरिया में एक अजीब सा क्रिएचर देखा है, तो सारे स्टूडेंट्स को स्कूल से सीधा घर जाना है और अपना ध्यान रखना है। दोस्तों ओबुची वही एरिया है जहां से होके आसुना घर जाती है। टीचर ने एक ही तरफ रहने वाले स्टूडेंट्स को एक साथ जाने के लिए बोला था, तो छुट्टी होने पे एक लड़की आसुना से साथ चलने के लिए कहती है, पर आसुना मना कर देती है। आसुना घर जाती है और घर के सारे काम खत्म करके बैग लेके उसी हिल के लिए निकल जाती है। आसुना एक रेलवे ब्रिज पार कर रही होती है, तभी उसको एक अजीब सा जानवर दिखता है जो बहुत ही भयानक था। आसुना समझ जाती है कि ये वही क्रिएचर है जिसके बारे में सब बात कर रहे थे। ये क्रिएचर आसुना के पास आ जाता है तो आसुना डर के वहीं गिर जाती है। क्रिएचर आसुना पे अटैक करने ही वाला होता है, लेकिन तभी एक लड़का आके आसुना को बचा लेता है। ये लड़का आसुना को पीछे खड़ा होने के लिए कहता है और कहता है कि सब ठीक हो जाएगा। इसके बाद ये लड़का क्रिएचर के पास जाने की कोशिश करता है। उस क्रिएचर के मुंह से खून निकल रहा होता है और तभी एक चीज उसके मुंह से निकल के नीचे गिर जाती है। तो ये लड़का कहता है कि ये क्रिएचर ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रहेगा। इसके बाद वो लड़का अपने गले में पहना लॉकेट उस क्रिएचर को दिखाता है। तभी वो क्रिएचर दहाड़ने लगता है और उस लड़के की तरफ भागता है। वो लड़का क्रिएचर के पैर पे अपने नुकीले जूते से अटैक करता है, लेकिन वो क्रिएचर उस लड़के को मारता है, जिससे उस लड़के को कंधे पे गहरी चोट आती है। इसके बाद क्रिएचर उस लड़के के पास आके अपना मुंह खोल देता है और तभी उस लड़के के लॉकेट से एनर्जी निकलने लगती है और इसी से उस क्रिएचर का जबड़ा टूट जाता है और उस क्रिएचर का बहुत खून निकलने लगता है और वो वहीं मर जाता है। उधर ब्रिज पे ट्रेन आ रही होती है तो उसका ड्राइवर ब्रिज पे पड़े मरे क्रिएचर को देख के ट्रेन रोक देता है और तभी क्रिएचर की बॉडी नीचे नदी में गिर जाती है। वो लड़का उस क्रिएचर की डेथ पे थोड़ा दुखी होता है और आसुना के पास आता है और उसे कहता है कि मुझे माफ कर दो, तुम्हें ये सब देखना पड़ा। इसके बाद वो लड़का आसुना को अपनी गोद में उठा के नीचे गहरी खाई में जंप कर देता है। सीन शिफ्ट होता है और रात हो गई होती है। वो लड़का आसुना को उसी हिल पे ले गया था जहाँ आसुना रोज जाती है। जब उस लड़के ने ब्रिज से जंप लगाई थी तो आसुना बेहोश हो गई थी। अब आसुना को होश आता है और वो देखती है कि वो लड़का रो रहा होता है। वो लड़का आसुना से कहता है कि अब खतरा टल गया है तो अब आसुना सेफ है। आसुना उसको thank you बोलती है क्योंकि उसने आसुना की जान बचाई है। लेकिन वो लड़का आसुना को कहता है कि आसुना दोबारा इस हिल पे ना आए। ये कहते हुए वो लड़का वहां से चला जाता है और उसके पीछे पीछे मिमी भी चली जाती है। आसुना मिमी को बुलाती है लेकिन वो नहीं रुकती और उसकी आईज भी ग्रीन होती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि उस ट्रेन ड्राइवर ने किसी को इन्फॉर्मेशन दे दी है और उस ब्रिज पे कुछ लोग इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं कि वहां क्या हुआ है। इसमें से एक आदमी जिसने ब्राउन कोट और ब्राउन हैट पहनी थी उसको ट्रेन ड्राइवर बताता है कि ब्रिज पे एक बड़ा सा क्रिएचर और दो बच्चे थे। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि आसुना के स्कूल में टीचर देखती है कि आसुना नहीं आई है और टीचर बताती है कि पिछले दिन ओबोची ब्रिज पे वो क्रिएचर फिर से दिखा गया है, तो सब अपना ध्यान रखे। इसके बाद टीचर बताती है कि क्योंकि वो अब मैटरनिटी लीव पे जा रही है तो उनकी जगह एक सब्स्टिट्यूट टीचर आ रहे हैं। तो एक बच्चा पूछता है कि क्या वो टीचर खूबसूरत है, तो टीचर बताती है कि अफसोस वो एक आदमी है। बड़े तेज स्टूडेंट्स है भाई यहाँ के। आगे हम देखते हैं कि आसुना को उस लड़के ने ओबोची आने से मना किया था, लेकिन आसुना फिर से अपना बैग लेके उस हिल पे जाती है। उधर वो ब्राउन कोट वाला आदमी और उसके साथ ही उस क्रिएचर को खोज रहे होते हैं कि तभी उनको उस क्रिएचर की बॉडी मिलती है। ब्राउन कोट वाला आदमी उस बॉडी को अच्छे से देखता है और उस बॉडी पे कुछ प्लांट उगे हुए होते हैं और बॉडी थोड़ी क्रिस्टलाइज हो गई होती है। ये आदमी उन प्लांट्स को देख के कहता है ये प्लांट्स विटा एक्वा की पावर से उगे हैं और बॉडी क्रिस्टलाइज हो रही है, इसका मतलब कोई सरफेस पे आया है। दोस्तों मुझे पता है अभी इस आदमी की बातें आपके ऊपर ऊपर से ही जा रही होगी, थोड़ा वेट करो, आपको खुद सब समझ आने लग जाएगा। सीन चेंज होता है और वो लड़का उस हिल पे पहले से होता है और उसके साथ मिमी भी होती है। वो लड़का मिमी से कहता है कि आसुना उसके मना करने के बाद भी यहाँ आ रही है, लेकिन वो यही चाहता था कि आसुना दोबारा यहाँ आए। आसुना वहाँ आती है और वो लड़का उसे पूछता है कि वो यहाँ फिर से क्यों आई है। आसुना सबसे पहले मिमी को बुलाती है और उसको गुदगुदी करके कहती है कि धोखेबाज, तुमको सिर्फ मेरा ही दोस्त बनना था, दूसरों का नहीं। इसके बाद आसुना उस लड़के से कहती है कि ये जगह आसुना की है और कोई उसे ये नहीं बताएगा कि यहाँ आना है या नहीं। ये बात सुन के वो लड़का कहता है कि वो यहाँ आना चाहता था, इसीलिए आया है। इसके बाद ये लड़का अपना नाम शुन बताता है और आसुना से उसका नाम भी पूछता है। तभी आसुना देखती है कि क्रिएचर से लड़ाई के वक्त शुन को जो चोट लगी थी वहाँ से खून आ रहा था। आसुना उस केव रूम में जाती है और मेडिकल किट से शुन की चोट की मरहम पट्टी करती है और अपना स्कार्फ उस चोट पे बांध देती है। आसुना शुन को बताती है कि ये हिल रेडियो सुनने की सबसे अच्छी जगह है। इसके बाद दोनों वहीं बैठे हुए होते हैं और आसुना उसे अपना रेडियो चला के दिखाती है। आसुना बताती है कि डायोड की जगह उसकी एक क्रिस्टल स्टोन काम कर देती है। आसुना शुन के साथ लंच शेयर करती है और बताती है कि कुछ दिन पहले उसने इसी रेडियो पे एक मेलोडी सुनी थी और वो एक ऐसी धुन थी जो आज तक उसने कहीं नहीं सुनी। आसुना बताती है कि धुन थोड़ी अजीब थी, लेकिन लग रहा था जैसे किसी की दिल की आवाज हो। शुन ये बात सुन के थोड़ा हैरान हो जाता है। आसुना कहती है कि वो धुन सुन के आसुना सेम टाइम पे सैड भी थी और हैप्पी भी, और उसको तब ऐसी फीलिंग आई जैसे कि वो अकेली नहीं है। शुन आसुना से पूछता है कि क्या आसुना शुन से कुछ पूछना नहीं चाहेगी, तो आसुना कहती है कि उसके मन में उस क्रिएचर और उस फाइट से लेके काफी क्वेश्चंस हैं, लेकिन फिलहाल अभी वो उसके आंसर्स नहीं चाहती है और शुन उसे ये सब अगले दिन बता सकता है। लेकिन तभी शुन बताता है कि वो जहाँ से आया है उस जगह का नाम अगार्था है। शुन कहता है कि वो यहाँ कुछ देखने आया था और किसी से मिलने आया था, लेकिन अब उसके गोल पूरे हो गए हैं और अब उसको कोई रिग्रेट नहीं है। शुन अपनी जगह से खड़ा होता है और कहता है कि वो आसुना को ब्लेसिंग देना चाहता है। आसुना खड़े होके शुन के पास आती है और शुन उसे अपनी आंखें बंद करने को कहता है। शुन आसुना के फोरहेड पे किस करता है तो शर्म के मारे आसुना के गाल लाल हो जाते हैं। शुन कहता है कि वो बस इतना चाहता है कि आसुना खुल के जिए। इसके बाद आसुना शर्माते हुए और हड़बड़ाते हुए वहाँ से चली जाती है। रात हो जाती है और शुन मीमी के साथ उसी हिल पे होता है और मीमी से कहता है तो आसुना ने मेरा फाइनल सॉन्ग सुना था। इसका मतलब दोस्तों जो मेलोडी आसुना ने सुनी थी वो शुन की ही मेलोडी थी। साथ ही शुन मिमी से कहता है कि मिमी आसुना को किसी बेटर प्लेस पे ले जाना। इसके बाद हम देखते हैं कि शुन आसमान की तरफ हाथ करता है और फिर हिल से नीचे गिर जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि आसुना की मॉम नाइट शिफ्ट करके घर आती है। मॉम आसुना से पूछती है कि वो दो लंच क्यों पैक कर रही है, तो आसुना बताती है कि ये लंच उसके एक फ्रेंड के लिए है और आसुना घर से बाहर निकल जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि आसुना की मॉम सो रही होती है कि तभी उन्हें एक फोन कॉल आता है जिसे सुन के आसुना की मॉम थोड़ी परेशान हो जाती है। उधर आसुना केव रूम में शुन का इंतजार कर रही होती है, लेकिन शुन नहीं आता और बाहर बहुत तेज बारिश भी हो रही होती है। आसुना घर पहुंचती है और मॉम से टावल मांगती है क्योंकि वो भीग गई थी। मॉम टावल देके आसुना को गले लगा लेती है और फिर कुछ देर बाद आसुना को बताती है कि पुलिस को नदी किनारे एक लड़के की डेड बॉडी मिली है और उस बॉडी के हाथ में आसुना का स्कार्फ बंधा हुआ था। आसुना को अपनी मॉम की बात पर विश्वास नहीं होता और वो उनकी बात टाल के अपने रूम में चली जाती है। बारिश रुकती है और आसुना उस हिल पे जाती है और जोर जोर से शुन को आवाज देती है, लेकिन कोई नहीं आता। आसुना वो वक्त याद करती है जब उसके फादर की डेथ हुई थी और उसकी मॉम रो रही थी। आसुना समझ जाती है कि शुन मर चुका है।
अगले दिन सब्स्टिट्यूट टीचर आसुना की क्लास में आते हैं, जिनका नाम मिस्टर मोरिसाकी होता है। मिस्टर मोरिसाकी क्लास में स्टूडेंट्स को एक कहानी बता रहा होता है। मिस्टर मोरिसाकी बता रहा होता है कि इजानागी अपनी मरी हुई वाइफ इजानामी को वापस लाने के लिए अर्थ के बहुत नीचे लैंड ऑफ योमी गया था। वहाँ पे इजानागी को इजानामी मिली और इजानामी ने इजानागी से कहा कि मैं लैंड ऑफ डेथ में हूँ, लेकिन अगर योमी के गॉड अलाउ करें तो मैं तुम्हारे साथ वापस घर चल सकती हूँ, लेकिन इसके लिए एक शर्त है, जब मैं गॉड से बात करूंगी तब तुम्हें मेरी बॉडी की तरफ नहीं देखना है। लेकिन इजानागी इस प्रॉमिस को तोड़ देता है और गॉड से बात करते हुए इजानामी को देख लेता है। इसी वजह से इजानामी उसके साथ वापस नहीं जा पाती। मिस्टर मोरिसाकी यानी कि टीचर बताता है कि लैंड ऑफ योमी को अलग अलग भाषा में अलग अलग नाम से बुलाया जाता है। इसी में से एक लैंग्वेज में, संभाला लैंग्वेज में इसे अगार्था कहते हैं। दोस्तों अगर आपको याद होगा तो शुन ने भी यही कहा था कि वो अगार्था नाम की जगह से आया है। अगार्था सुन के आसुना हैरान हो जाती है और टीचर भी इस बात को नोटिस करता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि आसुना की दोस्त उसे घर चलने के लिए कहती है, लेकिन आसुना मना कर देती है और कहती है कि उसे मिस्टर मोरिसाकी से कुछ पूछना है। आसुना और उसकी दोस्त आधे रास्ते साथ में जाते हैं और उसकी दोस्त कहती है कि आज का लेसन थोड़ा स्कैरी था क्योंकि उसने सुना है कि मिस्टर मोरिसाकी की वाइफ भी मर चुकी है। आधे रास्ते के बाद आसुना मिस्टर मोरिसाकी के घर जाती है और कहती है कि मोरिसाकी ने जो क्लास में पढ़ाया उससे रिलेटेड आसुना को कुछ पूछना है। मोरिसाकी आसुना को अंदर बुलाता है और उसके लिए कॉफी भी बनाता है। मोरिसाकी कहता है कि आसुना क्लास में ये लेसन बहुत ध्यान से सुन रही थी, तो क्या वो किसी को डेथ से वापस लाना चाहती है? साथ ही मोरिसाकी पूछता है कि वो आसुना ही थी ना जो अगार्था से आए स्ट्रेंजर से मिली थी, पर आसुना इसका कोई जवाब नहीं देती। मोरिसाकी आसुना को एक नोट बैंड देता है जिसमें उनकी इंस्पेक्ट की हुई हर चीज लिखी होती है। आसुना को उस बुक में उसी क्रिएचर की पिक्चर भी दिखती है जिसकी डेथ हुई थी। मोरिसाकी बताता है कि ये क्रिएचर क्वेटजल कोटल था और ये क्वेटजल कोटल अगार्था के एंट्रेंस के गेट कीपर्स होते हैं। मोरिसाकी आगे बताता है कि पहले इस दुनिया में गॉड होते थे जो इंसानों को सही राह दिखाते थे, लेकिन तरक्की करते हुए इंसान के साथ साथ गॉड की जरूरत खत्म होने लगी तो कुछ इंसान और गॉड अगार्था चले गए और फिर तब से गॉड हमारी दुनिया से डिसअपियर हो गए। साथ ही मिस्टर मोरिसाकी बताते हैं कि अगार्था एक ऐसी जगह मानी जाती है जहां कोई भी मांगी हुई विश पूरी हो जाती है, यहाँ तक कि वहां से किसी मरे हुए को भी वापस लाया जा सकता है। आसुना पूछती है कि क्या अगार्था जैसी जगह सच में है, तो मिस्टर मोरिसाकी कहता है कि ऐसी जगह हो भी सकती है और नहीं भी। इसके बाद आसुना मोरिसाकी को thank you बोल के घर चली जाती है। आसुना घर जा ही रही होती है कि तभी रेलवे ट्रैक के पास आसुना को मीमी दिखती है। मीमी आसुना को देख के भागने लगती है और आसुना भी उसके पीछे पीछे भागती है। आसुना देखती है कि हिल पे वैसी ही रिफ्लेक्शन आ रही थी जैसी शुन के लॉकेट से आती थी। आसुना हिल की तरफ भागती है और हिल पे पहुंच के देखती है कि वहाँ शुन खड़ा होता है और उसने कैप पहनी होती है। पर दोस्तों भला ऐसा कैसे हो सकता है, शुन तो मर गया था ना। आसुना उसके पास जाती है और उसे शुन कह के बुलाती है, लेकिन शुन आसुना को पीछे हटने को कहता है और पूछता है कि आसुना कौन है।
आगे वो लड़का कहता है कि शुन मर चुका है और आसुना जो भी हुआ वो सब भूल जाए। तभी वहाँ अचानक एक हेलीकॉप्टर आ जाता है और वो लड़का कहता है कि आर्च एंजल्स आ गए हैं। हेलीकॉप्टर से तीन आदमी उतरते हैं जिन्होंने मिलिट्री जैसे कपड़े पहने होते हैं और मास्क लगाया होता है। उसमें से एक आदमी उस लड़के से क्लेविस नाम की चीज माँगता है, लेकिन वो लड़का आसुना को लेकर नीचे कूद जाता है। वो लड़का आसुना को एक केव में ले जाता है और पत्थर से उस केव को कवर कर देता है। आसुना उस लड़के का लॉकेट चमकते हुए देखती है और ये लड़का बताता है कि ये लॉकेट ही क्लेविस है और वो ऊपर धरती पे इसे ही ढूँढने आया था। आसुना कहती है कि इसका मतलब अगार्था सही में एग्जिस्ट करता है। तभी हेलीकॉप्टर उस केव पे अटैक कर देता है और वो लड़का आसुना को लेके और ज्यादा नीचे चला जाता है। दोनों एक जगह आके रुकते हैं और वो लड़का बताता है कि यहाँ पे एक गेट कीपर है। गेट कीपर एक बड़ी सी छिपकली जैसा होता है। गेट कीपर उस लड़के के पास आता है और वो अपना लॉकेट उस कीपर को दिखाता है। ये लड़का बताता है कि बहुत पहले गेट कीपर्स इंसानों को गाइड करते थे, लेकिन पॉल्यूशन बढ़ने की वजह से गेट कीपर ने अपनी सेंसेस खो दिए। तभी गेट कीपर उस लड़के पे अटैक कर देता है, पर उसके लॉकेट से एनर्जी निकलती है और गेट कीपर गिर जाता है। वो लड़का क्लेविस को आसुना के गले में डाल देता है और कहता है कि वो गेट कीपर को मारना नहीं चाहता और फिर वो लड़का गेट कीपर पे अटैक करके उसे बेहोश कर देता है, लेकिन वो गेट कीपर अभी भी होश में होता है और उस लड़के पे अटैक कर देता है। लेकिन तभी आर्च एंजल्स वहां आ जाते हैं और गन फायरिंग से उस गेट कीपर को मार देते हैं। इसके बाद एक आर्च एंजल आसुना की तरफ बढ़ता है और उस पे गन पॉइंट करके उसे क्लेविस माँगता है। ये लड़का आसुना को आर्च एंजल के पास जाने को कहता है और बताता है कि सही मौका देख के वो आसुना को बचा लेगा। इसके बाद आसुना आर्च एंजल्स के पास जाती है। उस केव में एक जगह लाइट चमक रही होती है। आर्च एंजल आसुना को उस लाइट के पास ले जाता है और आसुना को क्लेविस को उस लाइट में टच करने के लिए कहता है। आसुना की क्लेविस टच करते ही वॉल गायब हो जाती है और वहाँ पे एक नया रास्ता ओपन हो जाता है। आर्च एंजल आसुना के साथ उस वॉल को पार करता है और अपने दोनों साथी को वहीं रुकने के लिए कहता है। वो लड़का भी उन दो आर्च एंजल से बचते हुए वॉल पार कर लेता है और वॉल वापस नॉर्मल हो जाती है। आर्च एंजल अपनी गन फेंक देता है और आसुना को भी छोड़ देता है। आर्च एंजल अपना मास्क उतारता है और वो और कोई नहीं बल्कि मिस्टर मोरिसाकी होता है। मोरिसाकी कहता है कि अब वो यहाँ तक आ गया है तो उसकी उस लड़के से या आसुना से कोई दुश्मनी नहीं है। वो लड़का कहता है कि अगार्था बंजर हो रहा है और एक आर्च एंजल के लायक अगार्था में कुछ भी नहीं मिलेगा। तो मोरिसाकी कहता है कि उसे अमर नहीं होना है, ना उसे कोई सीक्रेट नॉलेज चाहिए, उसे बस अपनी वाइफ को वापस जिंदा करना है। इस पर वो लड़का कहता है कि मोरिसाकी जो चाहे वो करे, क्योंकि उसका मिशन बस क्लेविस रिट्रीव करना था। ये कह के वो लड़का आसुना से क्लेविस लेता है और बताता है कि उसका नाम शिन है और वो शुन का छोटा भाई है। यानी कि दोस्तों ये लड़का सच में शुन नहीं है, बल्कि हूबहू शुन की तरह दिखने वाला शुन का ही छोटा भाई शिन है। आसुना शुन के बारे में पूछती है तो शिन कहता है कि शुन मर चुका है और शुन को खुद ये बात पहले से पता थी कि वो सरफेस पे ज्यादा देर सरवाइव नहीं कर पाएगा, तभी उसने रूल तोड़े और सरफेस पे चला गया। आगे शिन कहता है कि अब वो जा रहा है और अगर आसुना को वापस जाना हो तो वो बिना क्लेविस के भी बाहर जा सकती है और फिर शिन वहां से चला जाता है।
मोरिसाकी आसुना को कहता है कि वो आसुना को बीच में नहीं लाना चाहता था। मोरिसाकी बताता है कि आर्च एंजल सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अगार्था की एग्जिस्टेंस में बिलीव करती है और आर्च एंजल को अगार्था की नॉलेज चाहिए जिससे वो ह्यूमैनिटी को गाइड कर पाए। मोरिसाकी कहता है कि वो भी एक आर्च एंजल है और वो सालों से अगार्था की एंट्रेंस पे रिसर्च कर रहा था। मोरिसाकी कहता है कि आर्च एंजल में सब मतलबी लोग हैं, लेकिन उसका गोल सिर्फ एक ही है और वो है अपनी मरी हुई वाइफ को वापस जिंदा करना। इसके बाद मोरिसाकी आगे बढ़ने लगता है और पानी में उतरता है और पानी को टेस्ट करके कहता है कि ये विटा एक्वा है। तभी आसुना मोरिसाकी को रोकती है और उसे कहती है कि वो भी साथ में आएगी। मोरिसाकी कहता है कि जरूर आसुना शुन को वापस लाना चाहती है। मोरिसाकी आसुना को कहता है कि आगे की जर्नी बहुत खतरनाक हो सकती है और पता नहीं वो लोग कब वापस आ पाए, लेकिन आसुना तब भी चलने के लिए रेडी हो जाती है। मोरिसाकी आसुना का हाथ पकड़ के पानी में नीचे उतरता जाता है और आसुना को बताता है कि ये पानी विटा एक्वा है और ये जब लंग्स में जाएगा तो वो लोग इसे सांस भी ले सकते हैं। दोनों नीचे जाते हैं और उनको एक खाई मिलती है। मोरिसाकी आसुना का हाथ पकड़ के खाई में कूद जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि आसुना शायद बेहोश हो गई थी, इसलिए उसे अब होश आ रहा होता है और उसके ऊपर मिमी बैठी होती है। आसुना देखती है कि वो एक अलग जगह में है। तभी मोरिसाकी आता है और बताता है कि मिमी आसुना के बैग में से निकली। इसके बाद मोरिसाकी और आसुना दोनों उस जगह से बाहर निकलते हैं। बाहर आते ही मोरिसाकी को एक अजीब सा जानवर दिखता है जिसे मोरिसाकी गेट कीपर बताता है। मोरिसाकी गन निकाल के उस गेट कीपर को मारने जा रहा होता है, लेकिन तभी मिमी भागती हुई उस गेट कीपर के पास जाती है और उसके साथ खेलने लगती है। इससे गेट कीपर मोरिसाकी और आसुना को कुछ भी नहीं करता और वो लोग सेफली उस गेट से निकल जाते हैं। बाहर निकल के दोनों अगार्था को देखते हैं और हर तरफ हरा भरा मैदान और खूब सारे बादल होते हैं। मोरिसाकी को एक उड़ती हुई बोट दिखती है जिसे मोरिसाकी शकुना विमाना कहता है और बताता है कि ये वही बोट है जिसपे गॉड ट्रेवल करते हैं। आसुना देखती है कि जिस स्टोन की हेल्प से वो रेडियो सुनती है वो चमकने लगता है और दोस्तों आसुना का वो ब्लू क्रिस्टल भी एक क्लेविस होता है। मोरिसाकी कहता है कि क्लेविस की ट्रांसलेशन की होती है, तो हो सकता है कि ये क्लेविस बाद में उनके काम आए। साथ ही मोरिसाकी कहता है कि वो लोग बोट की डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे। अब दोनों जगह जगह रुकते हुए आगे बढ़ते हैं। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि शिन किसी ओल्ड लेडी को क्लेविस देता है, लेकिन ओल्ड लेडी कहती है कि शिन ने बहुत बड़ी गलती की है। शिन की गलती की वजह से दो इंसान अगार्था के गेट के अंदर आ गए हैं। ओल्ड लेडी कहती है कि शिन के भाई शुन में स्पेशल पावर्स थी, लेकिन उसकी सोल बहुत वीक थी और उससे इंसानों से लगाव हो गया था। साथ ही ओल्ड लेडी बताती है कि इंसान जब भी अगार्था आए हैं तब तब उन्होंने अगार्था पे जुर्म किए हैं। ओल्ड लेडी कहती है कि अभी भी एक क्लेविस इंसानों के पास है और ओल्ड लेडी शिन को दूसरा क्लेविस लाने का और उन इंसानों को यहाँ से वापस भेजने का नया टास्क देती है। दोस्तों इसका मतलब शायद शुन भी जब सरफेस पे गया था तो वो भी यही क्लेविस ढूंढने के लिए सरफेस पे आया होगा और जब उसने ये देखा कि क्लेविस आसुना के पास में है तो उसे लगा कि ये क्लेविस अभी सही हाथों में है, आसुना उस क्लेविस का कोई गलत यूज नहीं करेगी और इंसानों के बीच रहते रहते उसकी सोल वीक हो गई और वो मर गया।
सीन शिफ्ट होता है और आसुना और मोरिसाकी दोनों एक चट्टान के नीचे बैठे होते हैं। आसुना कहती है कि उसे मोरिसाकी में उसके डैड नजर आते हैं। मोरिसाकी आसुना को स्टूपिड बोलता है और अपनी बैक स्टोरी याद करने लगता है। मोरिसाकी की वाइफ अक्सर बीमार रहती थी और मोरिसाकी मिलिट्री में था। मोरिसाकी की वाइफ मोरिसाकी को कहती है कि जब वो मर जाएगी तो उसके बाद मोरिसाकी को खुश रहना होगा, लेकिन मोरिसाकी कहता है कि अगले मिशन से वापस आने के बाद वो लोग दूसरी जगह चले जाएंगे और वहाँ एक साथ खुशी खुशी रहेंगे। लेकिन जब तक मोरिसाकी अपने मिशन से वापस आता है तब तक उसकी वाइफ मर चुकी थी। मूवी फ्लैशबैक से वापस आती है जहाँ सोते सोते मोरिसाकी नींद में अपनी वाइफ का नाम लीजा कह रहा होता है। आसुना भी एक अजीब सा बुरा सपना देखती है जिसमें उसके पास कोई कदमों के निशान छोड़ता हुआ कोई आ रहा होता है, लेकिन हम देखते हैं कि सच में अजीब से भूत जैसे मॉन्स्टर आसुना के पास आ रहे होते हैं। मिमी उन्हें भगाने की कोशिश करती है लेकिन वो मॉन्स्टर मिमी को मार के बेहोश कर देता है और आसुना को वहां से ले जाता है। सुबह होती है और आसुना अपने आप को चारों तरफ से बड़ी बड़ी दीवार के अंदर फंसी पाती है। आसुना देखती है कि एक छोटी बच्ची भी वहीं पास में रो रही होती है। वो बच्ची आसुना को देख के रोते हुए उसके गले लग जाती है। दोनों बाहर निकलने के लिए रास्ता ढूंढते हैं पर उन्हें नहीं मिलता। तभी हर तरफ से वो मॉन्स्टर्स आ जाते हैं और दोनों की तरफ बढ़ने लगते हैं। आसुना नोटिस करती है कि वो मॉन्स्टर शैडो में ही रह सकते हैं और धूप में नहीं आ सकते। दोस्तों उस छोटी लड़की को भी ये मॉन्स्टर ही लाए होंगे, लेकिन धूप की वजह से अभी तक ये कुछ नहीं कर पाए थे। उधर शिन आसुना को ढूंढ रहा होता है क्योंकि उसे क्लेविस चाहिए। शिन को फील होता है कि क्लेविस उसके आसपास ही है। इधर उस छोटी लड़की को ऊपर एक दरवाजा नजर आता है और आसुना उसे वहां तक पहुंचाने की कोशिश करती है, लेकिन उसका हाथ वहां तक नहीं पहुंच रहा होता। जैसे जैसे धूप जाने लगती है वैसे वैसे वो मॉन्स्टर्स उनके और करीब आने लगते हैं और इससे पहले कि वो मॉन्स्टर आसुना पे झपट पड़ते तभी वो दरवाजा तोड़ के शिन वहां आ जाता है। शिन उस छोटी लड़की को पकड़ लेता है और आसुना की ऊपर आने में हेल्प करता है। शिन आसुना को बताता है कि इन मॉन्स्टर्स को इजोकू कहते हैं और अगर वो नहीं भागी तो इजोकू उसको जिंदा खा जाएंगे। इसके बाद तीनों वहां से भागते हैं और इजोकू भी उनका पीछा कर रहे होते हैं। भागते हुए तीनों एक क्लिफ पे आके रुकते हैं, लेकिन इजोकू अभी भी आ रहे होते हैं। तो शिन आसुना और उस छोटी लड़की के साथ मिलके नीचे नदी में कूद जाता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते कि मिमी कहीं भाग रही होती है और मोरिसाकी उसे रोक रहा होता है, लेकिन मोरिसाकी देखता है कि मिमी उसे आसुना के पास ले आई है। आसुना नदी के किनारे बेहोश पड़ी होती है। मोरिसाकी को शिन का हॉर्स दिखता है और वो उस हॉर्स के पास जाता है तो उसे शिन और छोटी लड़की बेहोशी की हालत में मिलते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि मोरिसाकी आसुना को समझाता है कि अगार्था में कुछ लोगों को उनका आना अच्छा नहीं लग रहा होगा, तो आसुना थोड़ा संभल के रहे। वो छोटी लड़की एक डायरेक्शन में इशारा कर रही होती है, लेकिन तभी शिन को होश आ जाता है और मोरिसाकी को देखते ही उसे क्लेविस मांगने लगता है और मोरिसाकी पे अटैक कर देता है। तो फिर मोरिसाकी शिन को पीछे से मार के बेहोश कर देता है। मोरिसाकी आसुना से कहता है कि जहाँ ये छोटी लड़की इशारा कर रही थी वहाँ एक विलेज हो सकता है, तो उन्हें वहीं जाना चाहिए। लेकिन आसुना कहती है कि वो शिन को भी साथ लेके चलेगी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि फाइनली इन लोगों को उस डायरेक्शन में एक विलेज मिल जाता है। सब उस विलेज की तरफ जाते हैं, लेकिन विलेज के लोग उनसे डरने लगते हैं। तभी विलेज के गेट के बाहर विलेज के गार्ड्स आते हैं और छोटी लड़की भागती हुई गेट के पास जा रही होती है। तो गार्ड कहता है कि ये वही गूंगी लड़की है जो किडनैप हो गई थी। गार्ड उस लड़की को लाने के लिए thanks बोलता है, लेकिन आगे कहता है कि टॉप साइडर्स यानी इंसानों को विलेज में आना अलाउड नहीं है। तभी एक ओल्ड मैन आता है और उस छोटी लड़की को माना नाम से बुलाता है और उसे गले लगा लेता है। ओल्ड मैन मोरिसाकी से गार्ड्स के बिहेवियर के लिए माफी मांगता है और गार्ड्स को वहां से जाने के लिए कहता है। ये ओल्ड मैन विलेज का कोई खास व्यक्ति होता है क्योंकि गार्ड्स इसे मास्टर कह के बुलाते हैं। नेक्स्ट सीन में ओल्ड मैन उन्हें अपने विलेज में ले जाके शिन का ट्रीटमेंट करता है और बताता है कि उसका फीवर थोड़ी देर में उतर जाएगा। ओल्ड मैन बताता है कि इजोकू ऐसे क्रिएचर्स हैं जो पानी और लाइट से चिढ़ते हैं, लेकिन अगार्था का इकोसिस्टम मेंटेन करने के लिए उनकी जरूरत पड़ती है, इसलिए वो एग्जिस्ट करते हैं। विलेज में मोरिसाकी और आसुना पे कुछ बच्चे पत्थर फेंकते हैं तो ओल्ड मैन मोरिसाकी और आसुना से माफी मांगता है और बताता है कि टॉप साइडर्स का आना यहाँ पे अशुभ माना जाता है। ओल्ड मैन बताता है कि सालों से टॉप साइडर्स अगार्था में नॉलेज और ट्रेजर चुराने आया करते थे और उस नॉलेज को पाके उन्होंने काउंटलेस वॉर्स किए थे। ओल्ड मैन कहता है कि पहले अगार्था सरफेस तक हुआ करता था, लेकिन अब बहुत कम विलेज बचे हैं, इसलिए अगार्था को बारह क्लेवे से प्रोटेक्ट किया जाता है। इसके बाद आसुना किचन में हेल्प करने जाती है। खाना बनाते वक्त मीमी आसुना के साथ खेल रही होती है तो ये देखे ओल्ड मैन कहता है कि उसने पहली बार एक यादुरोकी को एक टॉप साइडर के साथ इतना घुलते मिलते देखा है। आसुना के पूछने पे ओल्ड मैन बताता है कि यादोरोकी में गॉड के चिल्ड्रन की सोल होती है और अपना पर्पस पूरा करने के बाद यादोरोकी क्वेटजल कोटल में जाके मिल जाती है। सीन शिफ्ट होता है और सब खाना खा रहे होते हैं। मोरिसाकी ओल्ड मैन से कहता है कि उसने अभी तक मोरिसाकी के क्वेश्चंस का जवाब नहीं दिया है। ओल्ड मैन मोरिसाकी को समझाता है कि लाइफ और डेथ एक फ्लो है और किसी को भी उस फ्लो को तोड़ना नहीं चाहिए। मोरिसाकी के बार बार पूछने पर ओल्ड मैन आसुना को माना को लेके बाहर जाने को कहता है और मोरिसाकी के साथ अकेले में कुछ बात करता है। आसुना शिन के रूम में जाती है और शिन आसुना से बुरा बिहेव करता है और कहता है कि उसे क्लेविस मिलते ही आसुना को इजोको के हवाले कर देना चाहिए था और उस आर्च एंजल को भी मार देना चाहिए था। आसुना उसकी रूम से वापस जाती है और मोरिसाकी उसे बताता है कि वो लोग सुबह यहाँ से निकलेंगे। ओल्ड मैन कहता है कि उसे जो मोरिसाकी को कहना था उसने कह दिया है, अब बाकी मोरिसाकी के ऊपर है। रात में सोते समय आसुना शिन की वजह से रो रही होती है और उधर शिन भी अपने रूम में रो रहा होता है। बेचारा आसुना के साथ ऐसा बिहेव तो नहीं करना चाहता था, पर क्या करे, वो मजबूर है, उससे ऑर्डर्स मिले हैं। सुबह होती है और हम देखते कि मोरिसाकी और आसुना ओल्ड मैन के और माना के गले लगती है और उन्हें गुड बाय बोलती है। ओल्ड मैन कहता है कि ये बोट उन लोगों को दो दिन में वहां पहुंचा देगी जहां मोरिसाकी जाना चाहता है। आसुना मिमी को बुलाती है, लेकिन मिमी आसुना से दूर चली जाती है। ओल्ड मैन कहता है कि शायद यादोरोकी ने अपना पर्पस पूरा कर दिया है और इसीलिए अब वो कहीं नहीं जाना चाहती। आसुना मिमी को देखते देखते रोती हुई मोरिसाकी के साथ चली जाती है और माना से मिमी का ध्यान रखने को कहती है। मोरिसाकी और आसुना बोट में जा रहे होते हैं कि तभी आसुना मोरिसाकी को बताती है कि इजिनागी और इजिनामी की स्टोरी में जब इजिनागी ने gate of life and death पे इजिनामी को देखा तो इजिनामी बस एक सड़ी हुई लाश थी जिसमें जान आ गई थी। आसुना कहती है कि क्या सही में किसी डेड को वापस लाना ठीक रहेगा? ये सब बात हो ही रही होती है कि तभी आसुना को इजोको दिखाई पड़ते हैं, लेकिन इजोको लाइट और पानी में नहीं आ सकते, इसलिए मोरिसाकी कहता है कि अभी वो लोग सेफ हैं। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि शिन अपने रूम से बाहर आता है और देखता है कि माना रो रही होती है और पास में मीमी होती है, लेकिन वो ऐसी लग रही थी जैसे मर चुकी हो। ओल्ड मैन कहता है कि मीमी का एक रोल खत्म हो चुका है, अब टाइम आ गया है इसको इसके अगले रोल तक ले जाया जाए। ओल्ड मैन शिन और माना के साथ एक जगह जाता है जहाँ माना मीमी को लेके एक जगह बैठ जाती है और वहाँ पे एक बड़ा सा क्वेटजल कोटल आता है और माना उसे मीमी की बॉडी देती है। वो क्वेटजल कोटल मीमी को खा जाता है। तभी शिन देखता है कि ओल्ड मैन के विलेज के तीन सोल्जर्स हॉर्स राइडिंग करते हुए कहीं जा रहे होते हैं। ओल्ड मैन कहता है कि ये मोरिसाकी और आसुना को रोकने जा रहे हैं, भले फिर उन्हें उनको मारना पड़े। शिन अपना हॉर्स लेके जाने लगता है और ओल्ड मैन के पूछने पर बताता है कि उसे नहीं मालूम वो आगे क्या करेगा, लेकिन उसे किसी का एहसान चुकाना है।
कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी वीडियो को पॉज करके सब्सक्राइब बटन दबाकर लाल से ग्रे कर दो और साथ ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि हम ऐसी अलग अलग तरह की एनिमे एक्सप्लेनेशन वीडियोस हिंदी में लेके आते रहते हैं।
सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि मोरिसाकी और आसुना एक जगह आके उतरते हैं और आगे बढ़ते हुए आसुना को एक आवाज आती है। आसुना देखती है कि वो तीन सोल्जर्स उनकी तरफ आ रहे होते हैं। तभी एक सोल्जर गन फायर करता है और मोरिसाकी भी उन पर फायरिंग स्टार्ट कर देता है, लेकिन तभी एक बड़ा सा नाइफ मोरिसाकी के पास आता है और उसकी गन गिर जाती है। हम देखते हैं कि ये नाइफ शिन ने फेंका था। शिन कहता है कि अगर मोरिसाकी ने किसी को मार दिया तो अगार्था के लोग उनसे और ज्यादा नफरत करने लगेंगे। शिन मोरिसाकी और आसुना के आगे खड़ा हो जाता है और मोरिसाकी से आगे जाने के लिए कहता है। मोरिसाकी और आसुना एक जगह पहुंचते हैं और मोरिसाकी बताता है कि ये जगह इस वर्ल्ड का एंड है जिसे फिनिश सेरा कहा जाता है। हम देखते हैं कि फिनिश सेरा एक बहुत गहरी और बहुत बड़ी क्लिफ है। मोरिसाकी कहता है कि gate of life and death इस क्लिफ के नीचे जाने पे मिलेगा। मोरिसाकी अपना बैग उतार के क्लिफ से धीरे धीरे नीचे उतरने लगता है और आसुना को भी आने के लिए बोलता है। आसुना नीचे उतरने से बहुत डर रही होती है और पहली बार से ही डर से एक जगह फ्रीज हो जाती है। मोरिसाकी आसुना को वापस ऊपर खींचता है और देखता है कि आसुना रो रही है। मोरिसाकी कहता है कि आसुना को याद करना होगा कि वो यहाँ किसके लिए आई थी और उसे ये क्लिफ पार करनी होगी। आसुना कहती है कि वो ये क्लिफ नहीं पार कर सकती। मोरिसाकी कहता है कि आसुना अगर आगे नहीं जाना चाहती है तो वापस चली जाए और क्लाइविस उसे दे दे। मोरिसाकी आसुना को अपनी गन देता है और कहता है कि आसुना रिवर से होते हुए ओल्ड मैन तक पहुंच जाए और वहीं रुके। इधर सोल्जर और शिन की लड़ाई हो रही होती है, जहां एक सोल्जर शिन को मारने ही वाला होता है, लेकिन उन्हें फील होता है कि अभी अभी क्लेविश फिनिस्टेरा में चला गया है और कहते हैं कि अब आसुना और मोरिसाकी का पीछा करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि उस क्लिफ में उतरते हुए वो लोग मारे जाएंगे। सोल्जर शिन को ये कह के छोड़ देता है कि शिन को जिन्होंने सब दिया, शिन ने उन्हीं के साथ धोखा किया है और उनके ऑर्डर्स नहीं माने। अब शिन रिग्रेट करे कि अब उसकी अगार्था में कोई जगह नहीं है और वो एक लावारिस है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इवनिंग हो रही होती है, लेकिन आसुना अभी भी उस क्लिफ के पास से नहीं गई होती है। तभी आसुना के पास जहाँ शैडो होती है वहाँ इजोकू आ जाते हैं और आसुना वहाँ से भागती है। आसुना रिवर में आ जाती है और देखती है कि उसके चारों तरफ इजोकू है। इसके बाद आसुना वाटर के साथ साथ भागती है और उसके साथ साथ इजोको भी आ रहे होते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि मोरिसाकी क्लिफ से नीचे उतर रहा होता है, लेकिन उसके हाथ थकने की वजह से छूट जाते हैं और वो एक बड़ी सी चट्टान पे गिरता है जिससे वो बच जाता है। वहीं एक केव बनी होती है जहां मोरिसाकी कुछ देर रेस्ट करता है, कुछ खाता है और कहता है कि लीजा मैं जल्द आ रहा हूँ।
इसके बाद मोरिसाकी फिर से नीचे उतरने लगता है। दूसरी तरफ आसुना रात भर इजोको से बच के भाग रही होती है। तभी वो याद करती है कि शुन ने आसुना को ब्लेसिंग दी थी कि आसुना को जीना होगा और आसुना और भी चीजें याद करती है, जैसे कि उसकी मॉम और उसकी वो दोस्त जो हमेशा उसके घर साथ चलने के लिए कहती थी। आसुना फिर रोने लगती है और कहती है कि अब उसे समझ आया कि वो अगार्था क्यों आई थी। वो अगार्था इसीलिए आई थी क्योंकि वो लोनली फील करती थी। दोस्तों आप लोगों ने जैसा कि देखा ही है कि आसुना के फादर नहीं थे और आसुना की मॉम भी ज्यादा घर पे नहीं रहती थी और आसुना को अकेले हर काम करना पड़ता था। आसुना बस उस हिल पे जाया करती थी जहाँ उसके साथ बस मीमी होती थी और शुन के मिलने के बाद वो भी अगले दिन मर गया था, तो इसी वजह से आसुना को लोनली फील होता होगा। आसुना देखती है कि उसके आसपास पानी खत्म हो गया है और इजोकू अब आसुना को घेर लेते हैं। एक इजोकू आसुना को गले से पकड़ के उठा लेता है और उसे खाने जा ही रहा होता है, लेकिन तभी शिन वहां पहुंच जाता है और उस इजोकू को मार देता है और तभी सुबह हो जाती है और सूरज निकल आता है जिससे सारे इजोकू जल जाते हैं। आसुना शिन को thank you बोलती है और कहती है कि शिन की आईज का कलर शुन से अलग है। शिन बताता है कि उसकी हाइट और हेयर कलर भी शुन से डिफरेंट है। तभी आसुना शुन को याद करके रोने लगती है और उसे देख के शिन भी शुन की याद में रोने लगता है। आसुना और शिन देखते हैं कि वहाँ एक शकुना विमाना आ गया है। शिन कहता है कि मोरिसाकी क्लिफ के एंड तक पहुंच गया होगा क्योंकि इसी विमाना में लाइफ होती है। आसुना कहती है कि मोरिसाकी को उनकी हेल्प की जरूरत पड़ेगी और फिर वो शिन को लेके भागती है, लेकिन आसुना देखती है कि वो लोग क्लिफ के पास ही थे। आसुना कहती है कि रात में वो क्लिफ के चारों ओर घूम रही होगी और उसे लगा होगा कि वो क्लिफ से दूर चली गई है। तभी वहाँ वो क्वेट्जलकोटल आ जाता है जिसने मिमी को खाया था और शिन बताता है कि इसका भी रोल अब पूरा हो गया है और ये यहाँ पे मरने के लिए आया है। आसुना को फील हो जाता है कि इसी में मिमी है। क्वेट्जलकोटल क्लिफ के पास जाके खड़ा होता है और एक धुन गाने लगता है। शिन बताता है कि मरने से पहले लास्ट सॉन्ग इसीलिए गाया जाता है ताकि उनकी यादें हमारी बॉडी में मिक्स हो जाएं और सालों तक अमर रहे। दोस्तों यही धुन शायद शुन ने भी गाई थी जो आसुना ने अपने रेडियो रिसीवर में सुनी थी। आसुना क्वेट्जलकोटल के पास जाती है और शिन को बताती है कि ये हमारी क्लिफ के नीचे तक ले जाने में मदद करना चाहता है। क्वेट्जलकोटल अपने मुंह खोलता है और आसुना और शिन को निगल जाता है। अरे दोस्तों don't worry, आसुना और शिन मरे नहीं है, बस क्वेट्जलकोटल ने उन्हें अपने पेट में रखा है। इसके बाद क्वेट्जलकोटल क्लिफ में जंप कर देता है और झरने में आते ही उसकी बॉडी गायब हो जाती है और शिन और आसुना उस झरने के सहारे नीचे आ जाते हैं। मोरिसाकी क्लिफ के एंड पे पहुंचता है और नीचे विटा एक्वा होता है। मोरिसाकी कहता है कि इसका मतलब ये क्लिफ क्वेट्जलकोटल का ग्रेवयार्ड है। आगे मोरिसाकी एक ब्लैक होल देखता है जिसे देख के वो समझ जाता है कि यही gate of life and death है। नेक्स्ट सीन में मोरिसाकी एक जगह बैठा होता है जब रात होती है और पास में आसुना का दिया हुआ क्लेविस होता है। तभी अचानक क्लेविस चमकने लगता है और शकुना विमाना वहाँ आ जाता है और एक बड़े से एनिमल जैसी शेप में नीचे उतरता है और उसकी पूरी बॉडी पर हर जगह बहुत सारी आईज ओपन हो जाती है। मोरिसाकी कहता है कि ये जरूर अगार्था के गॉड होंगे। मोरिसाकी उस विमाना की हर बात सुन पाता है, ठीक वैसे ही जैसे आसुना उस क्वेट्जलकोटल की बात समझ पाई थी। दोस्तों ये सब गॉडली क्रिएचर्स हैं तो इसी वजह से इनकी लैंग्वेज सिर्फ वही सुन सकते हैं जिसे ये बात करना चाहते हैं और इसी वजह से हमें भी नहीं सुनने को मिलती। विमाना मोरिसाकी से उसकी विश पूछते हैं।
और मोरिसाकी अपनी वाइफ को वापस मांगता है। तभी मोरिसाकी के सामने उसकी वाइफ की सोल आ जाती है, पर मोरिसाकी उसे छू नहीं पाता। विमाना मोरिसाकी को बताते हैं कि उस सोल के लिए उन्हें एक बॉडी चाहिए होगी और तभी आसुना वहाँ पहुँच जाती है। जी हाँ दोस्तों, शिन और आसुना भी क्लिफ के एंड तक पहुँच गए और gate of life and death पार करके मोरिसाकी के पास आ गए, पर ये गलत टाइम पे आए। आसुना को देख के मोरिसाकी अपने मन में विमाना को आसुना की बॉडी चुनने के लिए कहता है और विमाना लीजा की सोल आसुना में डाल देता है। शिन मोरिसाकी पे गुस्सा करता है और क्लाइविस को तोड़ने के लिए जाता है। इधर आसुना लीजा में कन्वर्ट हो जाती है और मोरिसाकी उसकी तरफ बढ़ रहा होता है, लेकिन मोरिसाकी की एक आंख खराब हो जाती है और उसमें एक अजीब सा निशान बन जाता है। मोरिसाकी कहता है कि इसका मतलब आसुना की बॉडी ही काफी नहीं थी। फिलहाल मोरिसाकी लीजा से मिलकर रोने लगता है और लीजा कहती है कि मोरिसाकी तो काफी एज्ड हो गया है। लीजा शिन को क्लाइविस तोड़ने की कोशिश करते हुए देखती है और कहती है कि शायद वो उस लड़के को जानती है। दोस्तों भले ही अब लीजा की सोल ने आसुना की बॉडी टेक ओवर कर ली हो, पर कहीं ना कहीं उसमें आसुना भी है, तभी उसे शिन जाना पहचाना सा लग रहा है। तो फिर मोरिसाकी नाइफ लेके शिन की तरफ बढ़ता है। मोरिसाकी शिन की गर्दन पे नाइफ रख के कहता है कि लीजा ने कोई गलत काम नहीं किया है, जो शिन क्लेविस तोड़ के उसे वापस भेजना चाहता है। लेकिन शिन कहता है कि जो जिंदा है वो मरे हुए से ज्यादा इंपॉर्टेंट है और तभी शिन उस क्लेविस को तोड़ देता है। क्लेविस को तोड़ने पे लीजा की सोल वापस जाने लगती है। मोरिसाकी उसे आके पकड़ता है और लीजा मोरिसाकी से माफी मांगती है कि वो ज्यादा नहीं जी पाई और कहती है कि मोरिसाकी अपनी खुशियों को ढूंढे और आगे बढ़े। लीजा की सोल गायब हो जाती है और आसुना वापस नॉर्मल हो जाती है। आसुना होश में आते ही रोते हुए मोरिसाकी को गले लगा लेती है और यहाँ पे मूवी का एंडिंग सॉन्ग स्टार्ट हो जाता है, जहां हम देखते हैं कि आसुना वापस आ जाती है और मोरिसाकी शिन के साथ अगार्था में ही रुक जाता है। मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम देखते हैं कि आसुना अब बड़ी हो गई है और उसकी मॉम उसे कहती है कि आसुना जल्दी करे, नहीं तो वो अपनी ग्रेजुएशन सेरेमनी के लिए लेट हो जाएगी। और आसुना अपनी मॉम को गुड बाय बोलती है और यहीं पे मूवी फाइनली एंड हो जाती है। दोस्तों हर बार की तरह मूवी तो एंड हो गई है, पर आपके कुछ डाउट होंगे जिनको मैं क्लियर कर दूं। तो सबसे पहले आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भला इजोको ने माना को क्यों किडनैप कर रखा था, जबकि वो तो एक अगार्थियन थी, और इजोको ने सिर्फ आसुना को ही क्यों किडनैप किया, मोरिसाकी को क्यों नहीं किया। और साथ ही आप ये भी सोच रहे होंगे कि आखिर आसुना के पास वो क्लेविस आया कैसे। नहीं सोचा तो अब सोच लो। तो मैं आपको बता दूं कि इस मूवी में ओल्ड मैन ने बताया था कि इजोको टॉप साइडर्स यानी ह्यूमंस और अगार्थियन के मिक्स होने से चिढ़ते हैं। और दोस्तों ओल्ड मैन ने मूवी में यह भी बताया है कि माना की मदर एक टॉप साइडर थी और फादर अगार्थियन, इसलिए माना हाफ अगार्थियन है। तो दोस्तों यहाँ से हम समझ सकते हैं कि इजोको ने माना को क्यों किडनैप किया होगा, क्योंकि माना एक मिक्स ब्लड थी, उसमें इंसानों का और अगार्थियंस का दोनों का ब्लड मिक्स था और वो उसे इसीलिए खत्म करना चाहते थे। और रही बात आसुना की, तो आसुना ने मूवी में कहा था कि उसको क्लेविस उसके डैड ने दिया था और उसके डैड भी जल्द ही मर गए थे। तो दोस्तों इसका मतलब ये हो सकता है कि उसके डैड भी अगार्था से आए थे और उन्हें आसुना की मॉम से प्यार हो गया था, इसी वजह से आसुना भी मिक्स ब्लड थी और इसीलिए इजोको ने सिर्फ आसुना का ही किडनैप किया था। दोस्तों अगला डाउट आपका होगा कि मोरिसाकी वापस क्यों नहीं गया और अगार्था में क्यों रुक गया। तो मैं आपको बता दूं कि मोरिसाकी ने अकेले अगार्था में आके आर्च एंजल ऑर्गेनाइजेशन को धोखा दिया था। मोरिसाकी अगर वापस जाता तो आर्च एंजल उसके पीछे पड़ जाते और उसे जान से भी मार सकते थे।
और वैसे भी मोरिसाकी को अगार्था के कल्चर और लैंग्वेज के बारे में काफी नॉलेज थी, जिससे वो वहाँ आराम से रह सकता है। साथ ही वो अब अपनी पिछली जिंदगी से मूव ऑन भी करना चाहता था, इसलिए वो शिन के साथ अगार्था ही रुक गया। दोस्तों, इस मूवी में हमने देखा कि कैसे अपने प्यार को वापस पाने के लिए मोरिसाकी कहां तक पहुंच गया। साथ ही हमने देखा कि वैसे तो मोरिसाकी था एक अच्छा इंसान, पर जब उसे अपने प्यार को वापस पाने के लिए किसी की बॉडी गॉड को देनी थी तो वो इतना सेल्फिश हो गया कि उसने आसुना की बलि चढ़ा दी। इससे हमें हमारी नेगेटिव ह्यूमन नेचर का पता चलता है, चाहे कोई जितना भी अच्छा हो, पर अपने स्वार्थ को पूरा करती बार उससे इविल और कोई नहीं होता। ह्यूमन के इस नेचर को अनदर एनिमे में बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। हमने ये एनिमे भी ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी है, अगर आप चाहें तो हमारी उस एनिमे की एक्सप्लेनेशन भी सुन सकते हैं। लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, Children Who Chase Lost Voices का मेन मॉरल यही है कि लाइफ और डेथ एक फ्लो है और कोई भी ये फ्लो नहीं रोक सकता। जिसे जाना है वो जाएगा ही, लेकिन सबसे जरूरी यही है कि जो चला गया है हम उसी को पकड़ के ना बैठें और उसके लिए दुखी ना हो, बल्कि आज जो हमारे पास है हम उसमें खुश रहें। मौत तो एक कड़वा सच है जो आज नहीं तो कल सच होना ही है और हमें ये स्वीकार करना ही पड़ेगा। इसी के साथ हमारी आज की वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट करके अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कर देना। मेरा काम था दिल से एक्सप्लेनेशन करना, अब आपका काम है ईमानदारी से ये तीन चीजें करना। Question Of The Day, God जिस उड़ती बोट में ट्रेवल करते हैं उसका नाम क्या है? अगर आपको इस सवाल का जवाब पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपने जवाब जरूर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। हर हर महादेव।